हाई अब्रिवन फिर से एक नई वीडियो में आप सभी लोग का स्वागत है तो दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं सहारा इंडिया परिवार के बारे में अगर आपका भी पैसा सहारा इंडिया परिवार में फसा हुआ है चाहे वो पांच हजार हो पचास हजार हो या फिर लाको हो तो आप लोग इस वीडियो को कम्पलीट जरूर देखें क्यूंकि दोस्तो सहारा इंडिया परिवार का जो भी पैसा है उसका रिफन लेने के लिए गबर्मेंट ने एक पोर्टल लॉंच कर दिया है अब आप लोग इस पोर्टल से ओनलाइन के माध्यम से ही अपलाए कर सकेंगे और ओनलाइन अपलाए करने के बाद अगर आपका सहारा इंडिया परिवार में पैसा फसा हुआ है तो वो पैसा अब आपको दिया जाएगा तो किस तरह से आप लोग इस पोर्टल के माइध्यम से ओनलाइन करेंगे साथी एकाउन नमबर, सर्टिपिकेट नमबर, रिसिप डेट और मेंबर नमबर क्या आप लोग डालेंगे आज हम लोग जानेंगे अस्टेप बायस्टेप तो विडियो स्टार्ट करने से पहले यदि आप लोग हमारे यूटूब चैनल में पहली बार विजिट कर दे हैं तो हमारे चैनल को सस्क्राइब कर ले और बेल आइकन को फ्रेस कर दे तो चलिए विडियो स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले केंदरिये पंजियक साहरा रिफंड वाले पोटल पे आ जाना है, मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन पे लिंक दे रखा है, आप चाहे तो वहाँ पे क्लिक करके इस पेज पे आ सकते हैं, आने के बाद आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे, जमा करता पंजिकरन उस पर क्लिक कर लेना है, अब यहाँ पे आप लोग अपने आधार नंबर का जो है लाज चार डिजिट को डाल लेंगे, नेक्स्ट वाले कोलम में जो आपके आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक है, उसे यहाँ पे डाल लेना है, उसके बाद OTP लेना है, उसके बाद OTP सत्यापीत करे पे क्लिक कर लेना है, क्लिक करने के बाद अब आप लोग देखेंगे कि यहाँ पे आधार डेटा का अपलोग करने के लिए जमा करता की सहमती मांगा जा रहा है, तो अस्कूल डाउन करके नीचे आ जाना है, आने के बाद नीचे देखेंगे नियम और सर्ते तो उस पर टिक कर लेना है, उसके बाद मैं सहमत हो, उस पर क्लिक कर देना है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे अगला उस पर क्लिक कर लेना है, अब यहाँ पे आप लोग दो नम्मर में देख रहे होंगे, व्यक्ति नमर पे एक OTP भेजा जाता है तो उस OTP को यहाँ पे डाल लेना है OTP डालने के बाद OTP सत्यापित करेपे किलिक कर लेना है तो अधार काड भेरिफाई होने के बाद आपका जो यूरन अधार काड में दिया हुआ रहता है वो यहाँ पे सारा सो कर दिया जाता है यहाँ पे आप लोग नीचे देख रहे होंगे इंटरियोर इमेल यहाँ पे आप अपने इमेल आईडी को डाल लेंगे उसके बाद इमेल सहेजे पे किलिक कर लेंगे तो इमेल आईडी डालने के बाद आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि व्यक्तिगत विवरन जो है सफलता प्रुवक सहे जा गया है अब यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे अगला उस पर किलिक कर लेना है किलिक करने के बाद आपके सामने जो है तिन नमबर वाला पेज खूल जाता है तो सबसे पहले यहाँ पे सोसाइटी का नाम मांगा जाता है तो आपके बाद में जो भी सोसाइटी है उस सोसाइटी को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है अब यहाँ पे नेक्स्ट वाले कॉलम में सदेशत्ता संख्या मांगा जा रहा है यानि की membership number मांगा जा रहा है तो आप लोग bond में देख सकते हैं यहाँ जो membership number दिया है उसे वहाँ पे डाल देना है next वाले column में आपसे खाता संख्या का number मांगा जाता है तो यह भी आपको bond paper में मिल जाएगा यहाँ पे आप लोग जो देख रहे होंगे नीचे account number वही account number को वहाँ पे भर लेना है next वाले column में आप लोग को receipt number डालना है तो receipt number भी आपको bond में मिल जाता है आप यहाँ पे उपर में देख सकते हैं receipt number इसे ही वहाँ पे भर देना है next वाले column में आप अपने परमान पत्र या फिर पास्पूग नंबर को डाल लेंगे यह भी आपको bond paper पे मिल जाता है यहाँ पे आप लोग देख रहे होंगे certificate number इसी को वहाँ पे डाल देना है next वाले column में खाता खुलने की तिथी को भी डाल लेना है तो यह भी आपको bond paper पे मिल जाता है इंडिया में deposit किया था उसको यहाँ पे भर लेना है तो यहाँ पे गलती से आप लोग maturity amount को नहीं डालेंगे आप लोग अपना पैसा जितना deposit किये हैं उसे ही भरेंगे यानि कि sum of rupees in figure इस वाले को वहाँ पे भरना है भरने के बाद next में आपसे पुछा जा रहा है कि कोई आंसिक भुकतान प्राप्त हुआ है यानि कि आपने सहारा इंडिया से कभी withdrawal किया था यदि किया था तो box पे टिक कर देना है तो जो व्यक्ति सहारा इंडिया से मतलब पहले withdrawal नहीं किया हुआ था तो यहाँ पे अंटिक ही रहने देंगे next में आपसे पूछा जाता है क्या आपने society से रीन लिया है यदि आपने किसी परकार का loan लिया है तो यहाँ पे टिक कर देंगे और आपने किसी परकार का रीन नहीं लिया है तो इसे अंटिक ही रहने देना है उसके बाद जो है जमाब परमान पतर आप लोग कोstein करने का रहता है यानि कि आप यहाँ पे जो है इस bond को यहाँ पे upload कर देंगे तो upload करने के बाद आपके display पे जो है यहाँ पे bond paper सोक कर दिया जाता है अब आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे दावा जोड़े उस पर किलिक कर लेना है दावा जोड़े पे किलिक करने के बाद यहाँ पे जो है आपका यहाँ पे एक bond paper यहाँ पे aid कर दिया जाता है यदि आप लोग के पास 4-5 च्थो बॉन्ड पेपर है और पास्पूक है तो इसी तरह सभी का सोसाइटी सेलेक्ट कर लेंगे उसके बाद सारे का डाटा मेंटेन कर लेंगे और आप बॉन्ड पेपर को अपलोड कर लेंगे और इसी तरह से दावा जोड़े पे क्लिक करके सभी को एड कर लेना है एड करने के बाद यहाँ पे नीची आप लोग देख रहे होंगे अगला उस पे क्लिक कर देना है अब आप लोग के सामने एक फोर्म आ जाता है तो इस फोर्म को सबसे पहले डाउनलोड कर लेंगे डाउनलोड करने के बाद इसे प्रिंट कर लेना है यहाँ पर जो form में आप लोग देख रहे हैं फोटो चिपका हैं तो यहाँ पर आप अपने फोटो को चिपका लेंगें उसके बाद फोटो में cross sign कर देना है Sign करने के बाद नीचे आप अपने यहाँ पे bank के name को डाल लेंगे उसके बाद नीचे आप लोग देख रहे होंगे जितना आप लोगों ने bond paper को add करा यहाँ आपके सामने show कर दिया जाता है अब आप लोग देख रहे होंगे घोसना पत्र तो घोसना पत्र में आप यहाँ पे सबसे पहले डिपोजिटर का साइन ले लेंगे और उनके प्लेज के नेम को लिखेंगे और उसका मोबाइल नंबर यहाँ पे भर लेना है भरने के बाद इस दोनों पेपर को असकेन कर लेना है और अपने सिस्टम में PDF बना के अपने फाइल में सेब करके रख लेना है सेब करने के बाद फिर से जो है सहारा रिफंड वाले पोटल पे आ जाना है आने के बाद आप लोग उपर में देख रहे होंगे दावा अनुरोध परपत्र जनरेट करें तो उसपर किलिक कर लेना है अब आप लोग नीचे की और आ जाएंगे यहाँ पर आप लोग देख रहे होंगे अगला का ऐकन उसपर किलिक कर लेना है अब यहाँ पर आप लोग के सामने पाचवा नमबर वाला पेज खूल जाता है यानि की दस्तावेज अपलोड करे वाला फाइल खूल जाता है तो सबसे पहले अभी आप लोगों ने जिस पेज को असकेन करा यानि की PDF बना के रखा उसे यहाँ पर अपलोड कर लेना है उसके बाद आप लोग यहाँ पे देखेंगे डिस्पले में कि आप लोगों ने जो डोकुमेंट्स अपलोड करा वो यहाँ पे सोग कर दिया जाता है अब आप लोग यहाँ पे देख रहे होंगे यलो कलर में अपलोड करें उस पे किलिक कर देना है तो यहाँ पे देख सकते हैं दस्तावे सफलता पुर्वग अपलोड किये गए हैं अगले चरन पे जाए तो यहाँ पे आप नीचे देख रहे होंगे अगला का आइकन उस पर क्लिक कर लेना है क्लिक करने के बाद आपके सामने एक सिलीप जन्रेट हो जाता है तो इस वाले सिलीप को आप अपने पास प्रिंट करके रख लेंगे कमपनी जो है आपको 30 से 15 दिन या फिर 45 दिनों में आपसे कॉंटेक्ट करेगी और आपसे आवेदन संख्या मांगा जाएगा और आपसे डिटेल्स मांगा जाएगा तो आज की इस वीडियो में हम लोगों ने जाना कि सहारा इंडिया रिफंड में किस तरह से आवेदन किया जाता है अब हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नियो अपडेट के साथ तब तक के लिए जह हूं